हेलो फ्रेंट्स, तो ये है DC की लेटेस्ट मूवी, जहां कुछ पैट्स को अचानक से सूपर पावर्स मिल जाती हैं, और वो बन जाते हैं सूपर पैट्स. उमीद करती हूँ आपको ये मूवी पसंद आएगी, तो प्लीज हमें लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले. तो मूवी सूपर मैन के हूम प्लैनेट क्रिप्टोन से शुरू होती है, जहां आम उसे एक बेबी के रूप में देखते हैं, और वो अपने डोग क्रिप्टो के साथ खेल रहा है. तब ही उसके पेरिंस वहां आते हैं, जिन से पता चलता है कि क्रिप्टोन प्लैनेट नश्ट होने वाला है, और वो अपने बेटे को एक स्पेस पोर्ड में बिठा देते हैं, ताकि उसे इस प्लैनेट से बाहर भेच सके. तब ही उसका पेट क्रिप्टो भी भाग कर उस पोर्ड में चड़ जाता है, और उसकी मॉम कहती है कि हमारे बेटे को भी एक दोस्ट की जरूरत है. वे पोर्ड उने लेकर स्पेस की और जाने लगता है, और हम देखते हैं कि पीछे से क्रिप्टो नश्ट हो गया है, तब ही अचानक वो बेबी रोना शुरू कर देता है, और क्रिप्टो उसे शांत करने लगता है, क्योंकि वो जानता है कि उन्हें एक दूसरे का सहारा बन बनकर सिटी की रक्षा करते हैं, जैसे बैंक रोबर्स को पकड़ना, शैतान रोबर्स का मुकाबला करना, और एक्सिटेंट से लोगों की जान बचाना, प्लाग डेली प्लैनेट नाम के एक न्यूस पेपर में काम करता है, और उसे लूइस नाम के एक जर्नलिस बहुत पस करते हैं, कि लूइस के आते ही उसकी इंपोर्टेंस कम हो जाएगी, और क्रिप्टो भी ये सब सोचकर परिशान हो जाता है, उदर लूइस भी इस बात को नोटिस करती है, कि क्रिप्टो शैब कुद को अकेला फिल कर रहा है, और वो क्लाग से उसके लिए एक दोस ढूनने किये थे, और उसी नोलिज से उसने एक ऐसी डिवाइस बनाई है, जो उसे अनलिमिटेट पावर दे सकती है, लेकिन एस और बागी एनिमल्स उसे पागत समझते हैं, इतर प्लाग भी क्रिप्टो को लेकर उसी शैल्टर में आता है, और कहता है कि मैं तुम्हारे लिए एक स क्रिप्टो से होता है, जो उसे इस तरह शैल्टर से नहीं भागने देता, और कहता है कि बिना मालिक के तुम बाहर नहीं गूम सकते, तब एस उसे बताता है कि तुम भी जादा दिन तक खुश नहीं रह पाओगे, क्योंकि तुम्हारा मालिक तुम्हारे लिए एक दोस ले और वो उसे और जादा इंप्रेस करने के कोशिश करता है तब ही उनकी नजर एक बिल्डिंग पर जाती है जहां कोई एक मीटोराइट को पकड़ कर नीचे खीच रहा है और वो समझ जाते हैं कि यह उनका जानी दुश्मन लेक्स लूथर है यहीं हम लेक्स और उसके साथ ही मर्सी को देखते हैं और लेक्स बताता है कि मैं इस औरेंग क्रिप्टोनाइट की मदद से अपने पावर्स बढ़ाना चाहता हूँ मर्सी को यह बिल्कुल पहले वाले जैसा लगता है लेकिन लेक्स कहता है कि वो तो एक ग्रिप्टोनाइट था जिससे सूपरमेन की पावर्स कम हो जाती है लेकिन यह ओरेंज वाला तो पावर्स देने का काम करता है तब ही क्लार्क और क्रिप्टो वहां उन्हें रोकने आते हैं और क्लार्क उस मीटोराइट को वापस स्पेस में ले जाने लगता है लेक्स उसे रोकने के लिए अपनी लेजर गन का यूज करता है जिससे वो मीटोराइट क्लार्क से छूट कर नीचे गिरने लगता है लेकिन इससे पहले कि वो जमीन से टकरा पाए एक वेब वहां आकर उसे पकड़ लेती है और पता चलता है कि ये जुस्टिस लीग का मेंबर एक्वा मैन है उनके बाकी मेंबर्स भी सूपर मैन के मदद करने आते हैं जैसे साइबोग, वंडर वूमेन और ग्रीन लैंटन तब लैक्स अपना एक रोबोटिक सूट निकालता है और उसके मिसाइल के अटैक से मीटोराइट के कुछ टुकड़े नीचे गिरने लगते हैं और लैक्स कहता है कि मुझे तो बस एक ही टुकड़े की जरूरत है फ्लैश उन टुकड़ों को इकठा करने की कोशिश करता है लेकिन उन में से एक लैक्स के हाथ लग जाता है पर वो देखता है कि इस से उसे कोई सूपर पावर नहीं मिली तब बैटमेन वहां आकर उसे एक जोरदार पंच देता है और वो मीडियो राइटर उसकी टुकड़ों को स्पेस में भेज देते हैं तब ही हम देखते हैं कि एक लेजर ने उस टुकड़े को पकड़ लिया है जो असल में लूलू नाम के उस गीनी पीग ने भेजी थी उसकी मशीन उस क्रिस्टल को एक्टिवेट कर देती है जिसकी अनर्जी से कोई नहीं बच पाता और वो बताती है कि यही तो मेरा मास्टर प्लैन था पता चलता है कि उस पर एक्सपेरिमेंट करने वाला साइंटिस लेक्स ही था और वो अलावला कलर के क्रिप्टोनाइट्स को ट्राए कर रहे थे लेकिन उन्हें सबसे ज़ादा उमीद इस ओरेंज क्रिप्टोनाइट से थी फिर सूपरमैन और सूपर डोग ने उनका सारा प्लैन फेल कर दिया और वो उसे पकड़कर इस शेल्टर में ले आए यूज करके यहां से भागने की सोचती है एस उसे अपनी मदद करने को कहता है पर लूलू उनकी एक नहीं सुनती और अपना बदला लेने के लिए वहां से निकल जाती है लेकिन वो ये नहीं जांगती थी कि क्रिस्टले बाकी अनिमल्स को भी सूपर पावर दे दी है जैसे पी भी अपना साइस बदल सकती थी मैटन को मिली थी सूपर फास्ट होने की पावर चेप अब हातों से इलेक्टिसिटी छोड़ सकता था और एस बन गया था सूपर पावर फुल और इनका यूज़ करके वो सब भी शेल्टर से भाग निकलते हैं आगे हम क्रिप्टो को देखते हैं जो क्लाक के साथ एक मूवी इंजोई करना चाता है लेकिन देखता है कि वो दो लूईस के साथ डेट पर जा रहा है इससे उसे बहुत दुख होता है कि क्लाक उसे इस तरह छोड़कर नहीं जा सकता लेकिन च्लाक उसे शाम को आने को कहकर वहाँ से चला जाता है दरवाजे के बाहर उसका सामना लूलू से होता है जो यहाँ उसे पकड़ने आई है और इसके लिए वो एक Green Crypto Knight का यूज करती है क्लाक अपनी लेजर से उसे रोकने की कोशिश करता है लेकिन Green Crypto Knight ने उसे Powerless बना दिया था और जल्दी ही लूलू उस पर काबू पा लेती है Crypto भी ये सब देख लेता है लेकिन पता चलता है कि उसकी Power सचानक से गायब हो गई है और तब लूलू उसे बताती है कि तुमारे Snacks में मैंने Green Crypto Knight मिला दिया था और जैसे तुमने Lex को मुझस से अलग किया था मैं भी सूपरमैन को तुमसे दूर ले जा रही हूँ तब ही Crypto को दूर कुछ Lightning नजर आती है और उसे लगता है कि ये शायद लूलू के ही दोस्त हैं जो उसे उस तक पहुचा सकते हैं वो वहाँ उनसे मिलने जाता है लेकिन देखता है कि ये तो Shelter से भागे वे वो Stray Animals हैं वो उनके पास Super Powers देखकर बहुत हैरान होता है और बताता है कि कैसे लूलू ने सूपरमैन को Kidnap कर लिया है और वो उसे चुडाने में उनकी मदद चाता है एस पहले तो मना कर देता है लेकिन Crypto उसे समझाता है कि इसके बदले मैं तुम्हें एक सेफ जगा पहुचा सकता हूँ जहां Shelter वाले तुम्हें कभी तंग नहीं करेंगे और ये सुनकर वो उसकी बात मान जाता है इधर दूसरी तरफ हम लूलू को देखते हैं जो अपने जैसे कुछ गिनी पिक्स को छुडाने आई है और उन्हें बताती है कि मेरा मालिक लैक सेक स्ट्राइकर आइलेंड पर कैद है और तुम्हें उसे छुडाने में मेरी मदद करनी होगी फिर वो Crypto Knight की मदद से उन्हें कुछ सूपर पावर्स देती है लेकिन देखती है कि जस्टिस लीग उसे रोकने आप पहुची है Crypto और उसके दोस भी टीवी पर उनकी लड़ाई को देखते हैं जहां लूलू ने एक एक करके जस्टिस लीग को बंदी बना लिया है और Crypto उने तुरंत उसके पास चलने को कहता है वहाँ उन गिनी पिक्स को रोकने की कोशिश करते हैं लेकिन Crypto देखता है कि उनकी सूपर पावर्स किसी काम की नहीं है और ये देखकर वो खुद लूलू से लड़ने जाता है लूलू उसे हवा में ही फ्रीज कर देती है और खहती है कि तुम भला उस सूपर मैन को क्यों बचाना चाते हो जबकि उसे तुम्हारी बिलकुल परवा नहीं है वो बताती है कि कैसे सूपर मैन और लूइस शादी करने वाले हैं और उसे सूपर मैन से मिली वो वेडिंग लिंग दिखाती है क्रिप्टो ये देखकर चौप जाता है और लूलू से उठाकर होल ओफ जस्टीस में फैंक देती है फिर वो एस और उसके दोस्तों का खूब मजाक उडाती है कि मैने तुम जैसे बेकार सूपर हिरोस कभी नहीं देखे और अपने गिनी बिक्स को लेकर वहाँ से चली जाती है आगे हम लैक्स के हैट वार्टर को देखते हैं जहां सारे सूपर हिरोस को बंदी बनाया हुआ है और वो जाकर भी उस कैट से नहीं निकल पाते तब ही वो टीवी पर क्रिप्टो और उसके दोस्तों को देखते हैं और उन्हें लगता है कि आब हमारी मदद यहीं आनिमल्स कर सकते हैं इधर क्लाक की शादी की बात सुनकर क्रिप्टो का मन तूट जाता है और तब बाकी एनिमल्स एस को उससे बात करने भेजते हैं वो क्रिप्टो को अपनी स्टोरी सुनाता है कि कैसे वो भी एक टाइम पर एक पालतू पैट था और उसके मालिक की बेटी उसे बहुत प्यार करती थी फिर एक दिन वो सीडियों से नीचे गिनने वाली थी लेकिन मैंने अपने मूँ से पकड़ कर उसे वापस खीच लिया जिससे उसके हाथ ओपर दाथ के निशान आ गए ये देखकर वो फैमिली नाराज हो गई और बिना कुछ सोचे समझे मुझे अनिमल शेल्टर के हवाले कर दिया वो क्रिप्टो को समझाता है कि मेरी फैमिली की तरह तुमें भी कुछ गलत फैमि हुई है और सूपर मैं तुमें कभी नहीं छोड़ सकता फिर वो उन सूपर पैट्स को ट्रेनिंग करते वे देखते हैं और यहां एस बताता है कि वैसे तो लूलू भी बहुत टैलेंटिट थी लेकिन पता नहीं क्यूं वो एक बागस साइंटिस से बहुत इंप्रेस्ट थी और यह सुनकर क्रिप्टो समझ जाता है कि यह जरूर लैक्स की बात कर रहा है और हो नहो लूलू उसे बचाने स्ट्राइकर आइलेंट गई होगी पता चलता है कि वो लोग एकदम ठीक सोच रहे थी क्योंकि लूलू ने स्टाइकर आइलेंड पर अटेक कर दिया था और वो कहती है कि आप मुझे लैक से मिलने से कोई नहीं रोक सकता इधर क्रिप्टो वंडर वोमेन के इन्विजिबल जेट का यूज करता है लेकिन कुछ मिसाइल सुने क्रैश कर देती हैं और वो देखते हैं कि ये तो लूलू की फ्रेंड विसकर है और उसे भी लूलू ने सूपर पावर्स दे दी हैं वो अपनी मिसाइल से उन्हें मारने की कोशिश करती है लेकिन एस बीच में आकर उन्हें बचा लेता है क्योंकि उसकी बोड़ी एकदम इन्विंसिबल है तब विसकर उन्हें पर एक ग्रेनेट फैंकती है लेकिन अपनी स्पीर का फायदा उठाकर मैटन उसे वापस उसी के पास रख देती है फिर वो लोग उसे एक कंटेनर से ढग देते हैं और लेक्स भी उसकी इंटेलिजेंस देखकर हैरान रह जाता है तब ही उसे रोकने वो सूपर पैट्स आते हैं लेकिन लूलू एक बड़े से मैटल को क्रिप्टो के उपर लटका देती है और कहती है कि अगर इसे बचाना चाहते हो तो चुप चप यहाँ बनी सेंस में चले जाओ क्रिप्टो उन्हें ऐसा करने से मना करता है लेकिन सूपर पैट्स को लूलू की बात माननी पड़ती है और क्रिप्टो भी उनके साथ बंद हो जाता है फिर लूलू लेक्स को अजाद करती है लेकिन वो नहीं जानती थी कि लेक्स को उसमें कोई इंटरस्ट नहीं है और उसे कैद करके वो मरसी के साथ महाँ से चला जाता है क्रिप्टो उसे अपनी टीम में आने को कहता है लेकिन लूलू कहती है कि वैसे भी इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्यूंकि 28 मिनट में तुम्हारे दोस मरने वाले है फिर वो अपने दो गिनी पिक्स को बुलाती है और कहती है कि अब जस्टिस लीक के साथ-साथ लेक्स को भी मेरा हिसाब चुकाना होगा क्रिप्टो को लगता है कि शैज ये सब उसी की गलती है और आज वो अपना दोस हमेशा के लिए खोने वाला है तब ही चिप्पू से बताता है कि तुम मचानक से हवा में उनने लगे हो और क्रिप्टो देखता है कि ग्रीन क्रिप्टो नाइट का असर खत्म हो चुका है जिससे उसकी पावर्स वापस आ गई है फिर वो अपनी पावर से उन सबी को छुडा लेता है और कहता है कि अब मैं तुम्हें और मुसीबत में नहीं डाल सकता और ये कहतर अकेला ही लूलू का सामना करने चला जाता है वहाँ से निकल कर वो लैक्स के हैड़क्वार्टर में आता है जहां लूलू अपने मीनियन्स के साथ तबाही मचा रही है और वो सब क्रिप्टो पर अटैक करने लगते हैं लूलू मौका देकर लैक्स के पास आती है और उसे भी जस्टिस लीग के साथ कैद कर लेती है फिर वो ब्लास डोर को बंद कर देती है और अपने मीनिल से ब्लास बटन को दबाने को बोलती है लेकिन वो गिनीपिक्स ऐसा करने से मना कर देते हैं और कहते हैं कि हम इस तरह किसी को जान से नहीं मार सकते तब लुलू उन दोनों को क्रश कर देती है और कहती है कि आप इस बटन को मुझे ही दबाना होगा लेकिन इससे पहले कि वो उस बटन को दबा पाए क्रिप्टो वहाँ आकर उसे दूर ले जाता है और पूछता है कि बताओ सूपरमैन को कहाँ छुपा रखा है इस पर लूलू कहती है कि तुमने आने में बहुत देर कर दी है और सूपरमैन हमेशा के लिए तुमसे दूर जाने वाला है और ये कहकर वो दूर से यूज बटन को दबा देती है इधर लैक्स जस्टिस लिग को बताता है कि ये ओफिस असल में एक स्पेसशिप है और लूलू उन्हें अर्च से बाहर बेजना चाती है क्रिप्टो भी उस स्पेसशिप को जाते वे देखता है और तब वो गिनी पिक्स उसे बताते हैं कि रोकेट में एक बॉम लगा हुआ है जो स्पेस में जाते ही ब्लास्ट हो जाएगा क्रिप्टो ये सुनकर रोकेट के और जाने लगता है लेकिन देखता है कि लूलू लूइस के हेलिकॉप्टर को क्रश करने वाली है और उसे समझ नहीं आता कि आप उसे किसे बचाना चाहिए तब ही उसके दोस सूपर पैट्स वहां आते हैं और लूलू ने देखकर हेलिकॉप्टर को दूर उचाल देती है क्रिप्टो न अपने दोस्तों से जस्टिस लिक को बचाने को कहता है और खुद लूइस को बचाने हेलिकॉप्टर की और जाता है जो एक बिल्डिंग पर क्रेश होने वाला है लेकिन Crypto and Time पर आकर उसे बचा लेता है इधर PB अपने Size को बहुत बड़ा बना लेती है और Merton की Speed का फायदा उठाकर वो Ace और Chip को Rocket की ओर बेज देते हैं Chip अपनी Electricity से Base को काटने लगता है लेकिन इसी Engines में आग लग जाती है तब Ace आग में जाकर खुद Base को काटता है लेकिन हम देखते हैं कि Rocket Space के करीब पहुँच गया है और तब ही अचानक उसमें Blast हो जाता है Crypto ये देखकर डर जाता है और उसका ध्यान बटकते ही Lulu उसे उठाकर नीचे बटक देती है वहाँ वो Crypto को मारने की कोशिश करती है लेकिन पता चलता है कि Ace और Chip ने Justice League को बचा लिया है और PB उन्हें सेफली लैंड करने में मदद करती है Lulu को इस पर बिल्कुल विश्वास नहीं होता और तब Crypto अपने किक से उसे दूर उचाल देता है जिससे उसके लोकेट में डला हुआ Crypto नाइट तूट जाता है उसे उन लोग ओपर बहुत कुछ सा आता है और फिर कुछ सोच कर वो उन टुकडो को अपने अंदर समा लेती है जिससे उसका DNA चेंज होने लगता है Justice League और Crypto को भी कुछ समझ नहीं आता और तभी वो देखते हैं कि लूलू ने खुद को एक मोंस्टर में बदल लिया है Crypto उसे रोकने की कोशिश करता है लेकिन लूलू एक ही जटके में उसे दूर फैंट देती है फिर वो सूपर मैन को ग्रीन क्रिप्टो नाइट में कैद कर लेती है और ये देखकर Justice League और सूपर पैट से एक साथ उस पर अटेक कर देते हैं उनके अटेक का भी लूलू पर कोई ऐसर नहीं होता और तभी हम क्रिप्टो को वापस आते वे देखते हैं वो समझ जाता है कि इस तरह वो लूलू को नहीं रोक पाएंगे और तभी उसकी नजर उपर सूरज पर पड़ती है यहाँ वो अपना Solar Power Punch यूज करने की सोचता है जिसमें वो Solar Energy को एक वेपन की तरह यूज कर सकता है लेकिन Super Pets उसे वोन करते हैं कि इस से तुमारी जान भी जा सकती है क्रिप्टो इस बात की कोई परवा नहीं करता और उड़ता हुआ सिधा सूरज की और जाने लगता है इधर लूलू अपनी पावर का यूज उसके दोस्तों पर करती है और वो सब दर्ट से तड़पने लगते हैं क्रिप्टो भी जल्दी ही सूरज तक पहुँच जाता है और उसकी एनरजी को अपने अंदर स्टोर करने लगता है फिर वो वापस आकर उसका यूज लूलू पर करता है जिससे उसके अंदर के क्रिप्टो नाइट नश्टो जाते हैं लेकिन क्रिप्टो खुद को इस शोक वेफ से नहीं बचा बाता, तबी वो देखता है कि एस वहाँ उसे शील्ड करने आया है, और इन्विंसिबल बोडी होने के कारण वो क्रिप्टो को बचा कर नीचे ले आता है, लूलू अपने नॉर्मल रूप में वापस आ जाती है, ज उसके पास तो लूइस आ गई है, वो एक बार फिर उदास हो जाता है, लेकिन कहता है कि मैं तुम दोनों की जोड़ी से बहुत खुश हूँ, तब सूपरमैन उसे अपने पास बुलाता है, और कहता है कि तुम दुनिया के सबसे अच्छे दोस्त हो, फिर वो सूपरमैन को उसकी वैडिंग रिंग देता है, और वो सब के सामने लूइस को प्रपोस करता है, जस्टिस लीग एक एकर करके सूपर पैट्स को डॉक कर लेते हैं, जिन में लूलू के गीनी पिक्स भी शामिल है, और एसको साथ मिलता है बैटमैन का, आगे हम देखते हैं कि सूपर में मरसी वहां आती है, जो लूलू को पैट बना कर अपने साथ ले जाती है, और इसी के साथ हमारी ये मूवी भी खत्म हो जाती है, तो दोस्तों, अगर आपको ये मूवी पसंद आई हो, तो प्लीज हमें लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले, थैंक्यू